इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं data analytics के स्किल के बारे में। एक ऐसा स्किल जो एक CA, ACCA, CPA या किसी भी फाइनेंस प्रोफेशनल के लिए अब कंपलसरी सा होता जा रहा है। मैं हूं CA Gaurav Sabharwal, A team commerce academy Indore से। आइए बात करते हैं।
Welcome to Career Tuesdays on the Move. यहाँ पर हम करियर और मोटिवेशन से रिलेटेड अनबायस्ड वीडियोस बनाते हैं।
Welcome back. अपनी पिछली वीडियो के अंदर हमने 3 सॉफ्ट स्किल्स के बारे में बात किया था जो एक फाइनेंस प्रोफेशनल को चाहिए एक बेटर सैलरी के लिए। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं हार्ड स्किल्स के बारे में, and obviously we are going to start with data analytics. इसी वीडियो के अंदर आगे आने वाले 6 चैप्टर्स आपको और क्लैरिटी देंगे। ऐसी वीडियोस को बनाने में काफ़ी रिसर्च और काफ़ी समय लगता है। इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक करें ताकि और लोगों तक ये वीडियो पहुंच पाए। चैप्टर नंबर 1, data analytics असल में है क्या? भाई देखें, जब एक बिजनेस एक रॉ डेटा को कन्वर्ट करता है इनसाइट्स, बिजनेस इनसाइट्स के अंदर, फिर इसे एक विजुअल डैशबोर्ड के अंदर डालता है ताकि ऐसी जानकारी को लगातार मॉनिटर किया जा सके और इसके बेस पे डिसीजंस लिए जा सके। ये होता है काम data analytics का। And yes, even chartered accountants, ACCAs, CPAs, MBA finance, CFA, CMA professionals और भी कई सारे फाइनेंस प्रोफेशनल्स से अब एक्सपेक्ट किया जाता है कि उन्हें ये data analytics की नॉलेज होनी चाहिए। हाईएस्ट पे मास्टर्स जैसे कि management consultancies, investment banks, big four audit firms, ये सब अब इन स्किल्स को डिमांड करते हैं। तो या तो आप data analytics सीख लें या तो दूसरों को प्रमोट होते हुए देखें। Chapter number 2, practical use. McKinsey एक मैनेजमेंट कंसल्टेंसी है, उन्होंने एक रिसर्च करी और ये पता लगाया कि ऐसी कंपनीज जो data analytics का इस्तेमाल करते हैं वो 23 टाइम्स आउट परफॉर्म कर देते हैं अपने कॉम्पिटिटर्स को नए कस्टमर्स को अक्वायर करने के मामले में, और 9 टाइम्स उनको बीट करते हैं वो कस्टमर्स को रिटेन करने के मामले में। ये बताता है कि मैनेजमेंट कंसल्टेंसीज जो फाइनेंस अकाउंट्स प्रोफेशनल्स को हायर करते हैं कितना वैल्यू करते हैं स्किल को। ऑब्वियसली इसके काफ़ी सारे प्रैक्टिकल यूजेस हैं, जैसे कि एक कंपनी का शेयर प्राइस ड्रॉप क्यों हो गया ये जानना आप चाहते हैं तो data analytics से पता लगा सकते हैं। अगर अमेजॉन ये पता लगा सकता है कि क्यों किसी कस्टमर ने एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट को खरीदने का डिसीजन अपना कैंसिल कर दिया, और ज़ोमैटो ये पता लगा सकता है कि आपको गुलाब जामुन खाने का मन कब करता है। Chapter number 3, associated skills. तो अब हमें ये भी समझना है कि data analytics अगर आपको कंप्लीट करना है, उस गोल को अचीव करना है, तो क्या क्या चीज़ें हमें उस कोर्स के अंदर सीखनी होती हैं। तो देखिए, इसे एसेंशियली मैं 3 पार्ट्स के अंदर डिवाइड कर रहा हूँ। नंबर 1 कि मिले हुए डेटा से सेंसिबल जानकारी को निकालना। ऐसा करने के लिए आपको प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस जैसे कि SQL और पाइथन का यूज़ करना पड़ सकता है। नंबर 2, आप उस डेटा को एनालाइज करते हैं उससे कुछ कंक्लूजन्स निकालने के लिए, जिसके लिए आप एक्सेल और एडवांस एक्सेल का यूज़ कर सकते हैं। एंड नंबर 3, आप इस डेटा को विजुअली प्रेजेंट करते हैं डैशबोर्ड्स के रूप में, जिसके लिए पावर BI या टैब्ल्यू का आप इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा भी कुछ और टूल्स का इस्तेमाल किया जा सकता है प्रोग्रामिंग नॉलेज का, बट ध्यान रखें, data analytics के लिए प्रोग्रामिंग नॉलेज बहुत ज़्यादा इन डेप्थ में हमें नहीं चाहिए होती है, जैसा कि डेटा साइंस के अंदर हमें चाहिए होती है। चैप्टर 4, इन स्किल्स को अक्वायर करने में हमें कितना समय लगेगा। सुन करके बहुत ओवरवेलमिंग लग सकता है, बट data analytics की एक प्रॉपर नॉलेज गेन करने के लिए आपको 6 से 8 महीने का समय लग सकता है। जबकि डेटा साइंस, जो data analytics के एक कदम आगे, यहाँ पर आपको एक फॉर्मल एजुकेशन करनी पड़ सकती है तकरीबन 2 साल की। वीडियो के आखिरी में दोनों के अंदर और क्या डिफरेंस है इसके बारे में भी बात करेंगे। Chapter number 5, jobs and salary. Data analytics के प्रोफेशनल 2010 से ऑलमोस्ट डबल हो गए और बहुत तेज़ी से डिमांड भी आ रही है और बहुत तेज़ी से लोग data analytics अब सीख भी रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि जॉब में आप data analytics करके यूं ही घुस जाओगे। ये फील्ड बहुत कॉम्पिटिटिव भी है क्योंकि यहाँ पर best of the best professionals data analytics सीख रहे हैं। एक CA, ACCA या CPA data analytics करके मिनिमम 15 to 20 lakh per annum की salary as a fresher expect करके चल सकते हैं। एक लोअर साइड का मैंने आपको वैल्यू बताया है। साथ ही साथ में करियर के अंदर ग्रोथ भी बहुत तेज़ी से होती है data analytics के स्किल को सीखने के बाद। Chapter number 6, data analytics versus data science. जिन लोगों को इस बारे में नॉलेज नहीं है वो data analytics और डेटा साइंस को इंटरचेंजेबली यूज़ करते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। फैक्ट ये है कि 2021 की एक रिपोर्ट आई थी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की, जिसमें उन्होंने कहा था कि data science largest skill gap को आइडेंटिफाई करता है। Data analytics is just a starting point of data science. Interest check करने के लिए भी आप data analytics कर सकते हैं कि भाई वहां पर अगर आपको मज़ा आ रहा है तो फिर आप डेटा साइंस कर सकते हैं। डेटा साइंस एक इंडिविजुअल को मदद करता है advance statistics, advance programming knowledge और मशीन लर्निंग का इस्तेमाल करके बिजनेस की डे टू डे इनसाइट्स को बनाना या फिर इवन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को ट्रेन करना। मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताइएगा अगर आप चाहते हैं कि डेटा साइंस और data analytics के डिफरेंस के बीच में एक वीडियो में बना दूं। Now to conclude, मैं ये बात क्लियर कर देना चाहता हूँ कि मैं ये नहीं कह रहा कि आप जो भी डिग्री या क्वालिफिकेशन कर रहे हैं उसको छोड़ करके data analytics करें। उस डिग्री या क्वालिफिकेशन के साथ data analytics करने के लिए मैं कह रहा हूं। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। Don't forget to like and subscribe, और मैं आपसे मिलता हूं अगले एपिसोड में।